Hello everyone, welcome back to our channel. तो आज की मैं जो वीडियो लाई हूँ वो काफ़ी इंपॉर्टेंट है उन स्टूडेंट्स के लिए जो कि jkssb की प्रिपरेशन कर रहे हैं। अगर बात करें हम एग्ज़ाम्स की तो J K S S B finance account assistant का जो एग्ज़ाम है उसमें ट्वेंटी मार्क्स का जीके है with special reference to G K J and K. तो प्लस अगर हम class J K S S B class fourth की रिक्रूटमेंट के बारे में बात करें तो उसका एग्ज़ाम अभी तक नहीं हुआ है, तो बच्चे जो अभी प्रिपेयर कर रहे हैं उनके लिए वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। चैनल को सब्सक्राइब कर दो ताकि आपको नेक्स्ट वीडियोज़ के भी अपडेट मिलते जाएँ। हमारे इस चैनल पर आपको कंटिन्यूसली जॉब के अपडेट्स तो मिलते ही हैं, प्लस आपको एग्ज़ाम की प्रिपरेशन के लिए स्टडी मटीरियल भी मिलता जाएगा रोज़। तो चैनल के साथ बने रहिए, सब्सक्राइब करिए अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो। जिन्होंने करा है उनका बहुत बहुत thank you. तो बिना टाइम वेस्ट करें हम आज की अपनी वीडियो पे आ जाते हैं। तो हमारी सब वीडियो में सबसे पहले मैं अगर आपको जे एंड के के बारे में बता दूं तो जे एंड के की फाउंडेशन जो हुई थी वो thirty first October two thousand nineteen में हुई थी। इसको हम पैराडाइज ऑन अर्थ भी बोलते हैं। मेनली कश्मीर को पैराडाइज ऑन अर्थ बोलते हैं, लेकिन कश्मीर भी जे एंड के का पार्ट है तो इसलिए जम्मू एंड कश्मीर को भी पैराडाइज ऑन अर्थ का नाम लेते हैं। अगर हम रूलिंग की बात करें तो अभी तक कौन कौन सी जो किंग्स हैं वो हमारे जे एंड के पे रूल कर चुके हैं। मुगल्स अभी तक रूल कर चुके हैं, अफगान रूल कर चुके हैं, सिख रूल कर चुके हैं और लास्ट रूल किसका था? राजा हरि सिंह, जिनका रूल स्टार्ट हुआ था एटीन नाइन्टी फाइव से नाइनटीन सिक्सटी वन को एंड हो गया था। नेक्स्ट अगर हम अपने ज्योग्राफिकल स्ट्रक्चर की बात करें तो जे एंड के में जे एंड के जो है वो उसमें वैलीज काफ़ी इंपॉर्टेंट है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। अगर वैलीज़ की बात करें तो Kashmir valley, Tawi valley, Chenab valley, Poonch valley, Sindh valley and Lidder valley काफ़ी इंपॉर्टेंट ज्योग्राफिकल स्ट्रक्चर्स हैं हमारे जे एंड के में। अगर मैं आपको एरिया वाइज डिवीजन की बात करूँ, पॉपुलेशन की बात करूँ तो हमारे पास जितना एरिया है जे एंड के में वो उसके अगर मैं बता दूँ तो हमारे पास एरिया है forty two thousand two hundred forty one kilometres, जो अप्रॉक्सीमेटली इक्वल है sixteen thousand three hundred and nine square metres के। नेक्स्ट अगर पॉपुलेशन की बात करें तो वो हमारी one crore twenty two lakh fifty eight thousand and four hundred and thirty three population हमारी। हमारी अगर एरिया वाइज रैंक की बात करें तो हम ट्वेंटी सेकेंड रैंक है हमारा, और अगर पॉपुलेशन वाइज बात करें तो ट्वेंटियथ रैंक है जे एंड के का। नेक्स्ट पॉपुलेशन डेंसिटी की अगर बात करें हम तो टू नाइन्टी पर किलोमीटर स्क्वायर की डेंसिटी से हमारी जो पॉपुलेशन फैली हुई है। और अगर हम स्टेट की बात करें कि हमारी स्टेट किस किस नेशनल बॉर्डर के साथ मिलती है या इंटर स्टेट बॉर्डर से मिलती है, तो हमारी जो स्टेट है वो ईस्ट साइड से चाइना से कनेक्टेड है, south by Himachal Pradesh and Punjab, west by North West Frontier Province and the Punjab province से ऑफ पाकिस्तान से।
तो अगर हम और बात करें अपने जे एंड के की, तो अगर सॉइल की बात करें कि यहाँ पे सॉइल कौन कौन सी पाई जाती है, brown forest soils, degraded of grey brown podzolic soil, red and yellow podzolic soils, mountain meadow soil and lithosoils. ये ये सॉइल जे एंड के में मिलती हैं। अगर हम अपने रीजन की मेजर Crops की बात करें तो जम्मू रीजन में और कश्मीर रीजन की जो कल्टीवेशन है वो अलग अलग है। जैसे जम्मू रीजन में आपको सीरियल Crops मिलेंगी, बासमती राइस मिलेगा, राजमा मिलेगा, फॉडर मिलेगा, ऑयल सीड्स मिलेंगे। मीनवाइल कश्मीर रीजन की अगर हम बात करें तो इस कश्मीर रीजन की कल्टीवेशन और जम्मू रीजन की कल्टीवेशन में काफ़ी फ़र्क है। अगर हम कश्मीर रीजन की कल्टीवेशन की बात करें तो कश्मीर डिवीजन में आपको पैडी मिलेगी, मेज़, ऑर्किड मिलेंगे, ऑर्किड्स में आ गए apple, almond, walnut, peach, cherry, ये सब आपको मेन Crops में दिख जाएगा। अगर हम फॉरेस्ट एरिया की बात करें तो twenty thousand two hundred and thirty square kilometre range में हमारा फॉरेस्ट एरिया स्प्रेड है। अगर हम Climate की बात करें तो अगर हम जम्मू की बात करें तो जम्मू का Climate टिपिकली मॉनसूनल है, बट मीनवाइल जो लद्दाख का टेम्परेचर है वो ड्राई एंड कोल्ड है। जो इंपॉर्टेंट Rivers हैं, ये rivers exam point of view से काफ़ी इंपॉर्टेंट है क्योंकि Rivers के बारे में काफ़ी पूछा जाता है। आपको क्वेश्चन आ भी सकता है कि ये वाला रिवर कहाँ है, कौन सी लोकेशन पे है। तो इसका रिवर की अगर हम इंपॉर्टेंट Rivers की बात करें तो Jhelum river, Indus river, Chenab river, Ravi, Tawi, Shyok, Suru, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट Rivers में आती हैं। और अगर हम डैम्स की बात करें तो डैम जो जे एंड के के काफ़ी इंपॉर्टेंट डैम्स में है वो बगलिहार डैम है, दुलहस्ती डैम है, कृष्ण गंगा डैम है, नीमो बागजो डैम है, न्यू करेवा स्टोरेज यासमुर्ग डैम है, पकल दुल डैम है, सलाल डैम है, सेवा स्टेशन टू डैम है, उरी टू डैम भी है। तो अगर हम जे एंड के की और Flora और Fauna की बात करें तो मेजर जो फ्लोराज हैं एंड्रोसेस सरमेस्टो, कार्डस क्रिप्सस, एकिनलोला कोलोना और गैलियम मैकडिवेंस है। सिमिलरली अगर हम मेजर Fauna की बात करें तो Fauna हमारे मेनली यहाँ पे पाए जाते हैं, हिमालयन ब्राउन बेयर पाए जाते हैं, कश्मीर मस्क डियर पाए जाते हैं, Tibetan sand fox, Kashmir grey langur and snow leopard यहाँ पे पाए जाते हैं। लेक्स की बात करें तो इम्पॉर्टेंट जो लेक्स हैं तो डल लेक हमारी जो है वो श्रीनगर में है, गड़सर लेक भी जे एंड के का ही पार्ट है जो कि गांदरबल में है, वुलर लेक भी जे एंड के का पार्ट है जो कि बांदीपोरा डिस्ट्रिक्ट में है। ये लेक्स आपको काफ़ी बार एग्जाम में पूछी जा सकती हैं, तो आप इनको अच्छे से गो थ्रू हो जाइए। नेशनल पार्क्स और birds and wild life sanctuary की अगर हम बात करें तो जो मोस्ट इंपॉर्टेंट नेशनल पार्क्स हैं वो मैं बता देती हूँ आपको। डचीगम नेशनल पार्क काफ़ी इंपॉर्टेंट नेशनल पार्क है, ये काफ़ी बार एग्जाम्स में पूछा भी जाता है। तो डचीगम नेशनल पार्क जो है वो श्रीनगर में है और इसमें जो फेमस आपको मिला मिल जाएगा वो कश्मीरी स्टैग है।
उसके बाद सलीम अली नेशनल पार्क वो भी श्रीनगर में है। काजीनाग नेशनल पार्क वो बारामूला डिस्ट्रिक्ट में है। यहाँ पे मारखोर काफ़ी इंपॉर्टेंट है, काफ़ी फेमस है। Next Kishtwar high altitude national park, ये किश्तवाड़ डिस्ट्रिक्ट में है, ये स्नो लेपर्ड्स के लिए फेमस है। Next city forest national park जो श्रीनगर में है। उसके बाद हेमिस नेशनल पार्क ये लेह डिस्ट्रिक्ट में है, ये अपने स्नो लेपर्ड्स के लिए फेमस है। गुलमर्ग वाइल्ड लाइफ सेंचुरी ये श्रीनगर में है और ये मस्ट डियर्स की वजह से अब फेमस है। लिम्बर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी ये बारामूला में है। नंदनी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी ये जम्मू में है और ये जो इकलौती वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है जो कि जम्मू में है, बाकी सारी श्रीनगर और लेह में है। और नंदनी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी जो है वो leopard, wild bear, rhesus monkey, bharal और ग्रे लंगूर्स के लिए फेमस है। आपको एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज हैं क्योंकि जो प्रीवियस ईयर्स के क्वेश्चन पेपर देखे गए हैं उनमें वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज़ के बारे में, लेक्स के बारे में, Rivers के बारे में काफ़ी पूछा गया है। तो आप इनको अच्छे से पढ़ लीजिए ताकि आप क्वेश्चन को अटैम्प्ट कर सकें। नेक्स्ट अगर निक नेम्स की बात करें तो आपको ये भी एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इसमें आपको अगर मैं बताऊं तो कश्मीर को सिटी ऑफ Rivers और लेक्स भी कहा जाता है। सियाचिन को स्विट्ज़रलैंड ऑफ इंडिया, सियाचिन को highest and coldest battle field in the world है और जम्मू को सिटी ऑफ टेम्पल्स के नाम से जाना जाता है। ये पिछले ईयर के एग्जाम क्वेश्चन पेपर में भी आपको पूछा गया कि which city is known as city of temples, तो उसका आंसर जम्मू है। ये जो स्विट्ज़रलैंड ऑफ इंडिया इसको सियाचिन को बोलते हैं, ये भी क्वेश्चन पिछले ईयर के क्वेश्चन पेपर में आपको पूछा गया हुआ है। तो आपको इस वीडियो में मैं जितने भी क्वेश्चन बताऊंगी सारे एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इसमें आपका एंटायर जो जीके है, entire G K related to J and K है वो आपका कवर हो जाएगा। अगर इस वीडियो को आप एंड तक देखते हो तो आपका काफ़ी क्वेश्चन आपके इसमें कवर हो जाते हैं। नेक्स्ट अगर मैं माउंटेन्स की बात करूँ तो जे एंड के में जो मेजर माउंटेन्स हैं वो काराकोरम क्यूलन रेंजेस हैं, जिसको हम के टू रेंज भी बोलते हैं, जो कि लद्दाख में है। इसको सेकेंड हाईएस्ट पीक भी कहा जाता है आफ्टर माउंट एवरेस्ट। इसकी अगर हाइट की हम बात करें तो eight thousand six hundred and fifteen metre की हाइट है। नेक्स्ट जो है वो नंगा पर्वत रेंज है, जिसकी हाइट वो है eight thousand one hundred seven metre है। इसको नेक्ड माउंटेन और डियो मीर के नाम से भी जाना जाता है, प्लस इसको किलर माउंटेन भी कहा जाता है। इसकी अगर लोकेशन की अगर हम बात करें तो situated in the western Himalayas. उसके बाद नेक्स्ट है सोयामजी, जिसको वॉल्केनिक माउंटेन भी कहते हैं। ये जो वॉल्केनिक माउंटेन्स हैं इनकी वजह से क्या होता है, जो अर्थक्वेक्स आते हैं कश्मीर में वो इन्हीं इसी माउंटेन रेंज की वजह से आते हैं। इसकी लोकेशन की बात करें तो ये हंदवाड़ा में है और इसकी हाइट की अगर मैं बता दूं तो one thousand eight hundred sixty metre की है। नेक्स्ट पीर पंजाल रेंज है, जो कि जिसकी हाइट चौदह सौ से इकतालीस सौ मीटर की रेंज में फॉल करती है। अगर लोकेशन की मैं बात करूँ तो ये बारामूला पास और हाजीपुर पास के बीच में है।
उसके बाद आ जाता है अमरनाथ माउंटेन है हमारे पास, जिसकी हाइट जो है वो five thousand three hundred and seventy two metre है। इसकी जो पीक है वो सेवन बिग स्नेक्स की हेड की तरह पीक है इसकी। अमरनाथ माउंटेन की को हम शेषनाग भी इसीलिए बोलते हैं क्योंकि इसकी जो शेप है वो बिग स्नेक की सेवन हेड की तरह है। इसकी लोकेशन की मैं बात करूँ तो लिदर वैली टुवर्ड्स पहलगाम में ये सिचुएटेड है। नेक्स्ट हमारे पास माउंटेन दी जाती है हरमुख, जिसकी हाइट है five thousand one hundred forty two metre. इसको हम लॉर्ड शिवा का माउंटेन भी कहते हैं, लॉर्ड शिवा का होम था ये। ये बांदीपुरा डिस्ट्रिक्ट में है। नेक्स्ट शिवालिक रेंज है हमारे पास, जिसकी हाइट फिफ्टीन हंड्रेड मीटर है। शिवालिक का मतलब है ट्रीज ऑफ शिवा, और इसको हम मानक पर्वत भी कहते थे पहले, एंशिएंट टाइम में इसको मानक पर्वत भी कहा जाता था। अगर इसकी लोकेशन की हम बात करें तो ये लोकेटेड है from the Indus and and close to the Brahmaputra. अगर हम जे एंड के की एडमिनिस्ट्रेटिव स्ट्रक्चर की बात करें तो जे एंड के जो है इसमें इस जे एंड के को हम फर्दर डिवाइड कर सकते हैं ट्वेंटी टू डिस्ट्रिक्ट्स में। J and K basically union territory तीन जोन्स की बनी हुई है। जे एंड के में जम्मू अलग है, कश्मीर अलग है और लद्दाख अलग है। और जे एंड के को फर्दर हम डिवाइड कर सकते हैं ट्वेंटी टू डिस्ट्रिक्ट्स में। जे एंड के जो वो है वो मुस्लिम मेजॉरिटी पॉपुलेशन का है, इसमें मुस्लिम मेजॉरिटी में है। कैपिटल की बात करें अगर हम जे एंड के की तो कैपिटल श्रीनगर है और लार्जेस्ट सिटी भी श्रीनगर ही है। जो जे एंड के का एडमिनिस्ट्रेटिव हेडक्वार्टर है वो जम्मू में है। अगर हम इसके चीफ मिनिस्टर्स की बात करें तो इसकी चीफ मिनिस्टर महबूबा मुफ्ती थी, वो टिल ट्वेंटी जून टू थाउजेंड एटीन तक। अब चीफ मिनिस्टर की पोस्ट वैकेंट है क्योंकि जे एंड के यूनियन टेरिटरी बन चुका है। लास्ट इसके जो लेफ्टिनेंट गवर्नर थे वो गिरीश चंद्रा मुर्मू थे। अभी इनके लेफ्टिनेंट गवर्नर जो है वो चेंज हो चुके हैं। अब जो करंटली लेफ्टिनेंट गवर्नर है जे एंड के के वो मनोज सिन्हा हैं। लेफ्टिनेंट गवर्नर ये गिरीश चंद्र मुर्मू मनोज सिन्हा से पहले थे, अभी चेंज हो चुके हैं। अभी जे एंड के में थ्री हंड्रेड सेवेंटी की एब्रोगेशन, आर्टिकल थ्री सेवेंटी की एब्रोगेशन के बाद चीफ मिनिस्टर रूल तो ख़त्म हो गया, तो अब लेफ्टिनेंट गवर्नर है हमारे यूनियन टेरिटरी के जो कि है मनोज सिन्हा। स्टेट एनिमल की अगर हम बात करें तो कश्मीरी स्टैग है। स्टेट बर्ड जे एंड के का ब्लैक नेक्ड क्रेन है। स्टेट फ्लावर सेकर्ड लोटस है। स्टेट टी ट्री की अगर हम बात करें तो प्लांटनस ओरिएंटल्स है, जिसको हम चिनार का पेड़ भी बोलते हैं, चिनार ट्री भी बोलते हैं। अगर हम नंबर ऑफ डिस्ट्रिक्ट्स की बात करें तो ट्वेंटी हैं। नंबर ऑफ डिवीजन्स हमारे पास तीन हैं। अगर हम एडमिनिस्ट्रेटिव इसकी जो कॉन्स्टिट्यूएंसी की बात करें तो जो लोकसभा सीट्स हैं वो सिक्स हैं और विधानसभा की एटी नाइन सीट्स हैं। यहाँ के जो मेजर एयरपोर्ट्स हैं वो हैं Jammu airport, Kargil airport, Kushok Bakula Rinpoche airport.
फिर Poonch airport, Sheikh ul Alam international airport. फिर इसके बाद अगर मैं आपको यहाँ का मेजर रेलवे स्टेशन बता दूँ तो वो है जम्मू रीजन के जो मेजर रेलवे स्टेशन है वो है जम्मू तवी रेलवे स्टेशन जो कि जम्मू में है, बनिहाल रेलवे स्टेशन जो कि श्रीनगर में है, उधमपुर रेलवे स्टेशन जो कि जम्मू में ही है, जम्मू की एक डिस्ट्रिक्ट उधमपुर है उसमें है, कटरा रेलवे स्टेशन जो कि जम्मू डिस्ट्रिक्ट में ही आता है। नेक्स्ट अगर मेजर रेलवे स्टेशन अगर मैं कश्मीर रीजन की बात करूं तो Baramulla railway station, Sopore railway station, Hamri railway station और पटन रेलवे स्टेशन जो कि मेजर रेलवे स्टेशन हैं कश्मीर रीजन के। तो जे एंड के की जो ऑफिशियल लैंग्वेजेस हैं वो हैं उर्दू, कश्मीरी, डोगरी एंड हिंदी। ये ऑफिशियल लैंग्वेजेस हैं जे एंड के की। नेक्स्ट अगर मैं ट्राइब्स की बात करूं जे एंड के की तो यहाँ पे जो मेजर ट्राइब्स यहाँ पे मानी जाती हैं वो हैं बाल्टी ट्राइब, बकरवाल, डोगरा, गुजर, ब्रोकपा, चंगपा। आगे इनके रिमार्क्स में आप इनका पढ़ सकते हो कि कहाँ कहाँ पाए जाते हैं। स्टेडियम्स अगर मैं बात करूँ स्टेडियम्स की तो जे एंड के में मेनली जो स्टेडियम्स हैं वो श्रीनगर में हैं और हमारे जम्मू में सिर्फ एक स्टेडियम है। शेर कश्मीर स्टेडियम ये श्रीनगर में है, बख्शी स्टेडियम श्रीनगर में है और मौलाना आज़ाद स्टेडियम ये जम्मू में है। एयरपोर्ट्स के बारे में मैं आपको पहले बता चुकी हूँ। एयरपोर्ट जो मेजर एयरपोर्ट्स हैं वो शेख उल आलम इंटरनेशनल एयरपोर्ट जो मैंने आपको बताया था वो श्रीनगर में है, जम्मू एयरपोर्ट जो कि जम्मू में है, ले कुसोक बकुला रंपोची एयरपोर्ट जो कि लेह में है। हमारे कारगिल में भी एक एयरपोर्ट है जिसका नाम है कारगिल एयरपोर्ट जो कि है कुरबा टांग कारगिल में, पुंछ एयरपोर्ट जो कि जम्मू में ही है, कुशोक बकुला रिम्पोची एयरपोर्ट जो कि लेह में है। Next hydro electric power stations भी हमारे जे एंड के में काफ़ी हैं। हाइड्रो इलेक्ट्रिक पावर स्टेशन हमारा जो पहला आ जाता है वो Sindh valley hydro electric project है जो कि कश्मीर वैली में है। लोअर झेलम हाइड्रल प्रोजेक्ट जो कि वरिका बारामूला में है। Mohra hydro electric power station जो कि नॉर्थ कश्मीर में है और पहलगाम हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट पहलगाम में है। यहाँ पे जो जे एंड के में जो hydro project hydro electric power station hydro project चल रहे हैं वो चार हैं जो कि आपको गिवन स्क्रीन पे दिए हुए हैं। आर्टिकल थ्री सेवेंटी के टूटने के बाद जे एंड के में काफ़ी मेजर चेंजेस आई हुई हैं। इसके अकॉर्डिंगली कोई बाहर का इंसान यहाँ पे लैंड परचेज नहीं कर सकता है। और प्लस जे एंड के की इससे पहले आर्टिकल थ्री सेवेंटी के एब्रोगेशन से पहले जे एंड के का एक अपना फ्लैग हुआ करता था जो कि उसके एब्रोगेशन के बाद अब इंडिया का फ्लैग ही जे एंड के का भी फ्लैग है। अगर हम इसके जे एंड के के आर्ट एंड कल्चर की बात करें तो यहाँ पे फोक डांस में धूमल डांस फेमस है। ट्रेडिशनल म्यूज़िक में हम कहें तो सूफियाना कलाम या किश, जिसको कश्मीरी क्लासिकल भी बोलते हैं वो फेमस है। प्लस चक्री भी इनके ट्रेडिशनल म्यूज़िक में आता है। अगर हम मेजर फेस्टिवल्स की बात करें तो ईद उल फितर, ईद उल जहा अजहा, Hemis festival, Baisakhi, tulip festival and Shikara festival काफ़ी फेमस फेस्टिवल है यहाँ के। प्लस अगर हम यहाँ की क्यूजीन की बात करें तो इन हमारे इंडिया में जो जे एंड के स्टेट है वो काफ़ी क्यूजीन रिच है। वो इसमें जो स्पाइसीज हैं, जो फ्लेवर्स हैं, वो काफ़ी एक अपने आप में एक स्पेशलिटी है। यहाँ का जो फेमस फूड है वो रोगन जोश, मधुर पुलाव, जखनी जिसको हम योगर्ट लैम करी भी बोलते हैं, दम आलू, अब गोश्त, गोश्ताबा या फिर जम्मू का जो स्टेपल फूड है जिसको राजमा चावल बोलते हैं, वो काफ़ी फेमस है यहाँ का। अगर हम ट्रेडिशनल ड्रेस की बात करें तो विमेन का जो फेमस यहाँ का है वो है फिरन, हेडड्रेस तिरंगा, ज्वेलरी या सूट सलवार। और मेल का अगर हम बात करें तो कश्मीरी मेन का फिरन, टर्बन्स, आज ये ड्रेसेस काफ़ी फेमस है यहाँ की, पजामा कुर्ता। अगर हम टेम्पल्स की बात करें तो एवरी ईयर यहाँ पे लैक्स में जो लोग हैं वो यहाँ पे अपनी ओबीडियंस पे करते हैं, हमें हर साल आते हैं। वैष्णो देवी मंदिर जो कि कटरा में है, जम्मू का पार्ट है कटरा। अमरनाथ टेम्पल जो कि पहलगाम अनंतनाग में है। Raghunath temple old heritage city Jammu में है। पीर खो केव टेम्पल ये जम्मू में ही है। उसके बाद पंच बख्तार टेम्पल जो कि सेक्टर फिफ्टीन त्रिकुटा नगर जम्मू में ही है। नेक्स्ट महामाया टेम्पल वो भी जम्मू में है। शंकराचार्य टेम्पल वो श्रीनगर में है। Hari Parvat fort and temple of Sharika Devi वो श्रीनगर में ही है। और खीर भवानी काफ़ी फेमस टेम्पल है खीर भवानी श्रीनगर का। अगर हम जे एंड के की पॉपुलर थिंग्स के बारे में बात करें, पॉपुलैरिटी के बारे में बात करें तो यहाँ का कश्मीरी सैफरॉन काफ़ी इंपॉर्टेंट है, काफ़ी फेमस है। कश्मीरी पश्मीना शॉल्स हैं वो अपनी सॉफ्टनेस की वजह से जाने जाते हैं, ये पूरे वर्ल्ड वाइड में बेचे जाते हैं। तो कश्मीरी पश्मीना शॉल्स यहाँ पे काफ़ी स्पेशलिटी है इनकी। कश्मीरी कार्पेट्स यहाँ के काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं। उसके बाद अगर हम बात करें सिल्वरवेयर की, चांदी के बर्तन, उनकी काफ़ी स्पेशलिटी है जे एंड के की। सिल्क जे एंड के में काफ़ी मिलता है, यहाँ पे सिल्क को चिनौन भी बोलते हैं। फिर वुड वर्क यहाँ की काफ़ी इंपॉर्टेंट है, काफ़ी फेमस है जे एंड के का वुड वर्क। अगर हम जे एंड के की Economy की बात करें तो जो इसका स्टेट का जी डी पी है वो one point three eight lakh crore है, जो कि approximately nineteen billion U S dollars है। हमारे जे एंड के का जो ग्रोथ रेट है वो एटीन नाइनटीन के सर्वे के accordingly eleven point seven one percent था। उसके बाद अगर हम G D P per capital rank की अगर हम बात करें तो हमारा ट्वेंटी सेकेंड रैंक है। अगर यहाँ की फेमस इंडस्ट्रीज़ की हम बात करें तो silk textile, carpet making and woollen textile, forest based industries, agro based industries, paper machines, Cement industry, industrial complexes काफ़ी फेमस हैं। यहाँ की मेजर जो इंपोर्ट्स जो grains, rice, mutton, beef, poultry, fish, milk, package goods, ये कि यहाँ के फेमस और मेजर इंपोर्ट्स हैं। ये तो रहे इंपोर्ट्स की बात। अगर हम मेजर एक्सपोर्ट्स की बात करें जो कि यहाँ से बाहर भेजे जाते हैं, तो वो एप्पल्स हैं, बार्ली है, चेरीज़ हैं, corn, millet, oranges, rice, peaches, pear, saffron, sorghum, vegetables, wheat, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट एंड मेजर एक्सपोर्ट्स हैं। और अगर मैन्युफैक्चर एक्सपोर्ट्स में अगर हम बात करें, हैंडमेड चीज़ें यहाँ से बन के बाहर जाती हैं, तो हैंडीक्राफ्ट्स में आ जाते हैं, वो रग्स आ जाते हैं, कारपेट्स, ये जो शॉल्स आ जाते हैं। अगर हम जीडीपी वाइज सेक्टर्स की बात करें तो एग्रीकल्चर वाइज हमारी जो जीडीपी है वो सिक्सटीन परसेंट है, इंडस्ट्री वाइज जो है ट्वेंटी सेवन पॉइंट एट है और सर्विसेज की फिफ्टी सिक्स परसेंट है। सर्विसेज की जीडीपी सबसे ज़्यादा है, फिफ्टी सिक्स परसेंट। अगर लिटरेसी रेट की बात करें, एजुकेशन की बात करें, लिटरेसी रेट की बात करें अगर हम, तो sixty seven point one six thirtieth rank है इसका। मेल जिसमें seventy six point seven five percentage उनका लिटरेसी रेट है और फीमेल्स का लिटरेसी रेट है fifty six point four three percent. अगर हम जे एंड के में नंबर ऑफ स्कूल्स की बात करें तो काफ़ी ज़्यादा स्कूल्स हैं यहाँ पे। जे एंड के में number of schools twenty three thousand seven hundred and forty seven schools हैं। जो यहाँ के बोर्ड हैं वो जे के बोस है या फिर जे के एस ओ एस है। नंबर ऑफ यूनिवर्सिटीज़ अगर हम की बात करें तो जे एंड के में टोटल दो सेंट्रल यूनिवर्सिटीज़ हैं और नाइन स्टेट यूनिवर्सिटीज़ हैं। अगर हम फेमस हेरिटेज साइट्स की बात करें जे एंड के में, तो जे एंड के की जो टूरिस्ट पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट साइट्स हैं वो हैं Ladakh, Raghunath temple, Chimere monastery, Kardang monastery में मेजर जो मॉन्यूमेंट्स हैं वो हैं हरि पर्वत फोर्ट, बहु फोर्ट, अमर महल, परी महल, जामा मस्जिद। जो यहाँ के इंपॉर्टेंट नेशनल पार्क जो कि मैं आपको पहले बता चुकी हूँ वो डचीगम नेशनल पार्क है, हेमिस नेशनल पार्क है, काजीनाग नेशनल पार्क है, किश्तवाड़ नेशनल पार्क है, then last Salim Ali national park है। ये जो parks, monuments, important designation, important destinations, ये एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसमें आपको अगर ये पूरी वीडियो आप कंप्लीट देखते हो तो आपको इस क्वेश्चन में डेफिनेटली तो आपको जो आप जीके का जो सेक्शन होगा उसमें आप डेफिनेटली मार्क्स अटेंड कर सकोगे। नेक्स्ट अगर बर्ड सेंचुरीज़ की बात करूँ मैं तो जे एंड के की जो फेमस बर्ड सेंचुरीज़ है वो जसरोटा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, Nandini wild life sanctuary, Overa wild life sanctuary, Ramnagar wild life sanctuary, Surinsar Mansar wild life sanctuary and the Hemis altitude national park. So everyone, this was all about G K with special reference to N K. तो जे एंड के में जितने भी हमने हमने पार्क्स पढ़े, वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज पढ़ी, हमने Rivers पढ़े, लेक्स पढ़े, हमने इम्पोर्टेंट एक्सपोर्ट्स पढ़े, इंपोर्ट्स पढ़े, हमने जे एंड के की जी डी पी पढ़ी, तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। अगर आप ये सारी वीडियो एंड तक कंप्लीट देखते हो, अगर आप इस वीडियो को पूरा अच्छे से पढ़ते हो, तो मैं डेफिनेटली बोल सकती हूँ कि आपका जो J K S S B finance account assistant में जो आपका ट्वेंटी मार्क्स की जीके है with special reference to J and K है। तो मैं आपको बता दूं कि आप डेफिनेटली ये जो आपका एग्ज़ाम है J N J K S S B finance account assistant का, आप डेफिनेटली उसमें स्कोर अच्छा स्कोर कर पाओगे। तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करो, लाइक करो, शेयर करो। आपको डेली जॉब के अपडेट्स तो मिलते ही हैं, पर ये हमारा प्रॉमिस है कि आपको डेली जो आपके सब्जेक्ट से रिलेटेड, आपके एग्ज़ाम पॉइंट ऑफ व्यू से आपको रिलेटेड जो भी टॉपिक्स होंगे वो आपको डेफिनेटली कवर करवाए जाएंगे। Thank you everyone.